हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ भिंडी। तो भिंडी जिसे पसंद है उसके लिए तो ये बिल्कुल परफेक्ट होने वाली है। तो यहाँ पर मैंने जो भिंडी ली थी उसको साफ़ कर लिया था। अब हम क्या करेंगे, इस, इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से हमें सारी भिंडी को कट करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर सारी भिंडी हमारी कट हो गई है। तो अब एक बाउल लेंगे, उसमें सारी भिंडी को ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसके बाद इसमें कुछ मसाले हमें ऐड करने हैं और ये भिंडी बिल्कुल परफेक्ट और क्रिस्पी बनाने वाली हूँ, तो आप पूरी वीडियो को देखिए। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक से डेढ़ चम्मच बेसन को डाल रही हूँ, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा अमचूर पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिलाएंगे। यहाँ पर एक चम्मच अदरक लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था, उसे भी डाल के ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट पे हम ऐसे ही छोड़ देंगे। मैंने नमक डालना भूल गई थी, तो अब यहाँ एक चम्मच नमक डाल के इसको अच्छे से मिला देंगे और इसे 10 मिनट के लिए हम इसको रेस्ट पे ऐसे छोड़ देंगे। आप 10 मिनट हो गए हैं तो आप देख सकते हैं इसमें थोड़े पानी रिलीज हुए हैं। तो हम क्या करेंगे, एक से डेढ़ चम्मच बेसन यहाँ पर हम और डालेंगे। अब हम यहाँ पर आधा नींबू लिया है, उसका इसमें रस निकाल देंगे और एक से डेढ़ चम्मच बेसन इसमें और ऐड कर देंगे। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आपको कम लगे तो बेसन और भी ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पर ये परफेक्ट है, तो अब हम इसमें बेसन और नहीं ऐड करेंगे। अब हम इसको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर कढ़ाई गर्म हो गई है, उसमें मैंने सरसों का तेल डाल दिया है। आप जो भी तेल खाते हैं वो आप ले सकते हैं। अब मैंने जो भिंडी मिक्स करके रखा था उसको इसी तरीके से डाल देंगे और गैस को मैंने मीडियम कर दिया है और इसको उलट पुलट कर एकदम क्रिस्पी तक हमें इसे फ्राई करना है। ये भिंडी बच्चों को भी बहुत ही पसंद आती है। हमारे बच्चे भिंडी पसंद नहीं करते हैं, लेकिन जब हम इस तरीके से भिंडी बनाते हैं तो उनको बहुत ही पसंद आती है। अगर आपने अभी तक इस तरीके से नहीं बनाया है तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पर भिंडी हमारी एकदम क्रिस्पी हो गई है, तो अब हम इसको निकाल लेंगे। इसे आप पराठे या दाल चावल के साथ किसी से भी खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। इसी तरीके से हम सारी भिंडी को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारी सारी भिंडी बनके तैयार हो गई है। तो कैसी लगी आज की रेसिपी? अगर ये भिंडी को और ज़्यादा चटपटा बनाना है तो इसके ऊपर से हम थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे, तो ये और भी चटपटी बनके तैयार हुई। तो यहाँ पर भिंडी हमारी तैयार है। तो कैसी लगी आज की रेसिपी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं कोई नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।